दस तारीक को पार्शद जो दबंग पार्शद दानन त्यावी जी अनुने हमें धम की देदी कि हम तुमारा मकान तुरवा देंगे तुम्हें घर से बेगर कर देंगे और जब धम 10 तारीक से धर्णा इस तल पर बैठे जब करी से हमारी कोई सुनवाई नहीं फिर 18 तारीक को अचाना की घर वहां से किसी का फ़ोन आया और उन्हें का कि तुमारा फोर दिया और जैसे हम लोग यहां से मीडिया लेकर कि जब यहां से घर तो आपे देखा कि जो पार्शद और पुछ दबंग लोग है उन्होंने जाकर करके हमारा साला घर तोड़ दिया ता और हमारी अब ही पार्षद किस परकारी धंपी दे रहे हुआ। प्ल्स unə यह एकान तोड़ने की धंफ मैजह को तोह डिया था मेरे हम राजनिती से हम हर चीज से दूर हैं और हम गरीड होग हैं हमार पास इतना पैसा नहीं है कि हम बड़े शाषन के पास जाकर अपने नियाई की मांग करें अगर फिर भी हमारी कोई कारवाई नहीं होती है तो पार्शेज आनन्त यागी से के हातों मरने से अच्छा है कि हम खुदी सुसाइड करें अभी आपने इसकी शिकायत कहां कहां दर्च की और क्या कुछ हो उसका मिस्कत नहीं है सबसे पहले हमने IMDuty το उफिश जीय降 ऌफिश के सबक्यां करी थी लेकिन कहीं से कोई सुनभाई नहीं हो उसके बाद हमने जब हमारा ताला तोड़ा गया हाना मकान तोड़ दिया गया पता नहीं है क्योंकि उसमें उन्होंने जैकेट पहनी होगी थी इसमें में नाम देखी है खाना राइपुल के दरोग आए हो अच्छो वहां पे गोल सा खेविन सा बना हुआ है उसके नीचे बैठ वहां उसके नीचे बैठ वहां उन्हों कुछ आनन्द यागी जी के ही हैं इसलों ने हमारी नहीं चुनी हमारी रिपोर्ट को ने ऐसे फेग दिया कि जाए हम आपकी रिपोर्ट नहीं नहींगे आप इस मैटर को और ज्यादा मद बढ़ाई है इसके आगे आगे आपने SSP और मुख्यमंत्री को भी हमने मुख्यमंत्री सर को भी तीन बार जब अन्होंने धंगी ती लेकिन उनके पीयारों ये कहते हैं कि हम दो-तिन बाद बात कराएंगे मैम अगर हमारे हमें परशानी आज है हमारी जान को खत्रा आज है हम दो-तिन दिन बाद मुख्यमंत्री सर से मिलके क्या करेंगे आपके साथ ऐसे ही कितनी वार है पिर आप जिसे आपने बताया था कि अपने तीस फैमिली और है जो इस में भी है लेकिन उन पर कारेवाई नहीं करें और उनको भी हाटाये गया जी मैं सुर्छे, हमारे घर के आजव अद्च्श परःचार करके थी फैमली कुल मिलागर थी है यह फीधर कोई हम सेरे तारगेट की बनाय गई कोंशन के नहीं हो कि ऱ में इसमा आप लेकिन हमने अपने यह नयाहार पर जाय कर हमारे राइ की pm नारते हैं तो आर यह पर में हैं सुन्हीं नहीं महीं नहीं को तोड़ दिया हुआना कर दो вес सी पीजै, आज एक पीडी परीवार अंचं पर बेटा है और उनका साथ तरो पेटा है और यह ही कहता है तो क्या क्या मामला है और क्या क्या मालब आप बताना चाहिए उनका यह प्रकार शाफ ने नहीं लगाना चाहिए इसी प्रकार से कोई पीडिति नहीं किया है इतना जलूर है कि उन्हों पहले मकान था, नदी के फुस्तेबाब मकान था इसी कलोरी में, ये 15 वर्सों से महा रह रह रहे थे, वो मकान उन्हों ने बेच दिया, और वो मकान बेच लेके बार इन्हों आपके बिलकुल नदी में, कि बीच में जो है, इनोंने मकान मनाती है, उसके बावजूद भी जिस बस्ती का जहां से पहले रास्ता था, वहीं से रास्ता यहां जाना करें ते कोई प्रोब्लम नहीं लेकिन इनका यह कहना गलत है कि नहीं वहां इस से रास्ता नहीं हम नहीं जाएंगे, हम बिलकुल आम सामने जो मंदी समीति का ला लेटी तो जहां समझ जाएंगे उस बात्रूम लेटीन को मंदी समीति तोड़ने को राजी नही है और वो कहते है कि यहां करहा पहले रास्ता था जिरुकर नहीं को रास्ता है, वो केवाल बनी समीति का अरौप है मंधिय शमीति वहां पर रास्ता नहीं देना चाहती है। क्योंकि पहले से ही महां पर मंदिर का रैंटिर बाथूम बने वेटर नहीं कोई रास्ता वहां सा है। यह पुरी कालोनी भी कहा ही चीज को, पुरी बस्ती के लोग उनके। वोब इस बात करें गी वहां को पैने सरा नहीं है ता मुहरा से नहीं ता तॉ면 रच्ता को रहा जी तो ब tastी करो आशे निया जा जी तो ए किसी आ़त तो जो जो कि यहां चलाए कि बाथरूम तोड़ो यहां को रास्ता दो और अब वो अनाफ साब अरूप लगाई जा एक तो यह तो उनका कहना गलत है तो अपके दूरा उनके घर पे लगाया गया गया है उनका ताला तोड़ के यह बिल्कुल गलत है निरादार आओ कर मेरे प तो उनके ममकान तपा आज तक गया भी नहीं देखे जो नदी में बशनेखा है जो पहले पुष्टे बठे हुए है उसके तो मैं खिलाफों की उन्हें को ही तोड़फोड की जाए उनके जो यह बैठके मैं इसके लिए भी यह निकादा कि इसमें तोड़फोड की जाए ल यह इनकी जान को खत्रा है इसलिए नदी वो मंदिर समीती से बात करें, और मंदिर समीती उने रास्ता दे सकती है, तो मुझे कोई तरह वा है। मंदिर समिती या कालोनी के विरुद होक है, फड़ा होका उन्हें कहों कि नहीं चलो मारे रास्ता, इस बात हुम तोड़का मा आपको रास्ता दूंगा, तो वो संभव नहीं है.